फिर दोस्तों, विल्कम बैक तो दचटपटोई टीवी आज की वीडियो में मैं अन्बोक्स और टेस्ट करने वाला हूँ रिमोट कंट्रोल शार्क हाँ दोस्तों ये सच में एक रिमोट कंट्रोल से चलने वाली शार्क है और ये शार्क पानी के अंदर बहुत ही कमाल तरीके से तैर भी सकती है और ये शार्क बहुत ही खतरनाग भी है आप यहाँ पर देख सकते हो तो चलिए दोस्तों बिना वक्त बीच के फटा फट से इसकी कर लेते हैं अन्बोक्सिंग दोस्तों अगर आप भी जानना चाहते हो इस आर्सी शार्क को मैंने कितने में खरीदा है और कहां से खरीदा है तो ये वीडियो पूरी देखना गाइस वीडियो के बीच में मैं आपको कहीं पर भी बता दूँगा आप इस रिमोट कंट्रोल शार्क को कहां से खरीद सकते हो तो दोस्तों इसकी अन्बोक्सिंग करने से पहले मैं आपको इसका बॉक्स दिखा देता हूँ इसके सारे फीचर्स इसके बॉक्स पे ही लिखे हुए है तो देख सकते हूँ यहाँ पे लिखा है एक्स्प्लोर डीप सी रियल लाइफ लाइक मुवमेंट फुल फंशन आर्सी है इसके अन्दर फर्वर्ड है बैकवर्ट से लिफ्ट है और राइड भी है 2.4 गिगर हर्ट्स वाला रिमोट भी मिल जाता है हमें इस आर्सी शार्क के साथ तो फुल कंट्रोल कर सकते हो आप इस आर्सी शार्क को रिमोट कंट्रोल के साथ तो बॉक्स इस तरह का है पैकिंग तो बहुत ही कमाल की की है इन लोगोंने तो चलिए दोस्तो बिनावक्त वेश के फटाफट से इसकी कर लेते हैं यहाँ से अन्बॉक्सिंग दोस्तो आपने अभी तक चकपट टॉय टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करना साथ में बेल उल्कॉन में दबा देना और और अल नोटिफिकेशन को भी जरूर चान कर देना ताकि मैं जब भी नई वीडियो डालो वीडियो आपको जल्दी से मिल सके यह रही दोस्तो हमारी सबसे डेंजरस सी दिखने वाली शार्क आप देख से क्यों कितनी ज़्यादा डेंजर है यार यह तो इसे रखते हैं साइड में और देख लेते हैं इसके साथ हमें क्या-क्या चीज़ें मिली हैं यह रहा इसका रिमोट कंट्रोल गाइस वीडियो लाश्ट तक जरूर से देखना आपको बहुत मजा आने वाला है यह वीडियो देखकर क्योंकि मैं इस RC शार्प को बाहर एक तलाप के पास जाकर चलाने भी वाला हूँ तो यह रहा इसका रिमोट और इसके साथ एक चार्जर भी मिल जाता है मैं इस RC शार्प को चार्ज करने के लिए यह रही इसकी यूजर गाइड तो चलिए यह शार्प मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ तो यहाँ पर इसे बिलकुल शार्प की तरह डिजाइन किया गया है तो यहाँ पर देख सकते हो इसके eyes है यहाँ पर है इसके teeth हलागी इसके teeth यहाँ पर black color के नजर आ रहा है मैं shark के teeth पूरी तरीके से white color के होते है gues तो बहुत ही dangerous है यार दिखने में ही है तो यहाँ पर देख सकते हैं इसके इतने बड़े बड़े fins भी दिये गए हैं यह है side वाले fins यह है इसका उपर वाला fin और पीछे देख सकते हो बहुत ही flexible सी एक tail भी दी गई है यहाँ पर हम चाहे तो इसकी tail को यहाँ से अलग भी कर सकते हैं मैं आपको निकाल के भी बता दे हूँ शायद इसे इस तरह से निकालते हैं देख सकते हो वैस यह इस तरह के parts में आ जाती है आप चाहे तो यहाँ पर भी कुछ parts दिये गए हैं यह parts को भी अलग कर सकते हो तो इसे वापस से लगा लेते हैं दोस्तो तो काफी अच्छी design लगी मुझे इस RC shark की तो नीचे दे battery compartment मैं से open करके आपको battery भी दिखा देता हो मैं इसमें कितने mh की battery मिलती है इस part को बहुत ही अच्छी तरीके से seal किया गया है ताकि इसके अंदर water वगेरा ना जा सके क्योंकि यहाँ पर battery दी गई है अगर इसके अंदर एक बार water चले जाएगा तो guys आपको पता है यह shark काम नहीं करेगी तो बहुत ही जबरदस तरीके से यहाँ पर packing दी गई है इस cap को हटा देते हैं यहां से तो यह रही हमारी battery तो यह है 350 mh वाली battery इस battery को मैंने already 30 minutes से भी ज़्यादा चार्च किया है तो यह battery अभी full है guys देखते हैं यह battery में कितनी देर तक backup देती है तो यहाँ प यहाँ पर जल्दी से इन स्क्रूज को टाइट कर देता हूं मैं इसका cover भी लगा लेते हैं यहाँ पर तो अभी मैं आपको इसका remote दिखा देता हूं जल्दी से उसके बाद चलते हैं बाहर यह रहा इसका remote काफी unique सा design है इसका remote का आप देख सकते हो guys यह 2.4 GHz पर चलने वा remote है इसकी joystick भी काफी अच्छी है बहुत ही tactile है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर भी दो buttons दिये गए है पता नहीं यह button किसलिए काम में आते हैं देखते हैं इस बाहर जाकर जल्दी से यहाँ पर डाल नहीं होती है मैं टू बैटरी मैंने इसके अंदर बैटर कर दो किपा इस स्वीण चाहँ अंदू है नहीं हुँ दो शर फखना नहीं है। है कRY दो हैजय कर दो फ झाल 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 झाल